हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जय माता की। तो गाइस, आज हम पढ़ने वाले हैं अपराध क्षमापन स्तोत्र, क्योंकि जब माता रानी की पूजा की जाती है तो बाद में अपराध क्षमापन स्तोत्र का पाठ करना अति अनिवार्य होता है। इसीलिए आज मैं इसी का अध्ययन करूंगी। तो सभी भक्तजन माता रानी के सामने हाथ जोड़कर बैठे और दिल से क्षमा मांगे कि हे माँ, अगर मुझसे कोई गलती हुई हो तो आप कृपा करके हमें क्षमा करें। अपने छोटा बालक, नादान बालक समझकर हमें क्षमा कर दे और अपनी दया दृष्टि हम पर सदैव बनाए रखें। तो माँ से निवेदन करना होता है कि हे माँ, मैं न मंत्र जानता हूँ और न यंत्र। अहो, मुझे स्तुति का भी ज्ञान नहीं है, न आह्वान का पता है। आवाहन मतलब कि माता रानी को बुलाना होता है। न आवाहन का पता है और ना ही ध्यान का। स्तोत्र और कथा की भी जानकारी नहीं है। न तो तुम्हारी मुद्राएं जानता हूँ और न व्याकुल होकर मुझे विलाप करना आता है। मैं केवल तुम्हारा अनुसरण, तुम्हारे पीछे चलना जानता हूँ, जो सब कलेशों को और समस्त दुख विपत्तियों को हर लेने वाला है। सबका उद्धार करने वाली कल्याणमयी माता, मैं तुम्हारी पूजा की विधि भी नहीं जानता। मेरे पास धन का भी अभाव है। मैं स्वभाव से भी आलसी हूँ तथा मुझसे पूजा का यदा यथाविधि संपादन हो भी नहीं सकता। इन सब कारणों से तुम्हारे चरणों की सेवा में जो भी त्रुटि हो गई है उसे क्षमा करना, क्योंकि कुपुत्र का होना संभव है किंतु माता कहीं भी कुमाता नहीं होती। हे माँ, इस पृथ्वी पर तुम्हारे सीधे साधे पुत्र तो बहुत से हैं, किंतु उन सब में मैं तुम्हारा अत्यंत चपल बालक हूँ। मेरे जैसा चंचल कोई विरला ही होगा। हे शिवे, हे मैया रानी, मेरा जो यह त्याग हुआ है यह तुम्हारे लिए कदापि उचित नहीं है, क्योंकि संसार में कुपुत्र का होना संभव है किंतु माता कभी कुमाता नहीं होती। हे जगदम्बे, हे माता रानी, मैंने तुम्हारे चरणों की सेवा कभी नहीं की। देवी, तुम्हें अधिक धन भी समर्पित नहीं किया।
तथापि मुझ जैसे अधम पर जो तुम अपार स्नेह करती हो, इसका कारण यही है कि संसार में कुपुत्र पैदा हो सकता है, परंतु माता कभी कुमाता नहीं होती। गणेश जी को जन्म देने वाली माता पार्वती, मुझे नाना प्रकार की सेवाओं में व्यस्त रहना पड़ता है। इसीलिए इतनी सारी उम्र बीतने के बाद भी यहाँ पर जिसकी जितनी उम्र बीती हो, अपने हिसाब से उस उम्र, अपनी उम्र बताएँ। इसीलिए पिचासी वर्ष से अधिक अवस्था बीत जाने पर भी मैंने देवताओं को छोड़ दिया है। अब उनकी सेवा तथा पूजन मुझसे नहीं हो पाता। अतएव उनसे कुछ भी सहायता मिलने की आशा नहीं है। इस समय यदि तुम्हारी कृपा नहीं होगी तो मैं अवलंब रहित होकर किसकी शरण में जाऊँगा? हे माता अपर्णा, तुम्हारे मंत्र का एक अक्षर भी कान में पड़ जाए तो उसका फल यह होता है कि मूर्ख चांडाल भी मधुपाक के समान मधुर वाणी का उच्चारण करने वाला उत्तम वक्ता हो जाता है। दीन मनुष्य भी करोड़ों स्वर्ण मुद्राओं से संपन्न हो चिरकाल तक निर्भय रहा करता है। जब मंत्र के एक अक्षर के श्रवण का ऐसा फल है तो जो लोग विधि पूर्वक जप में लगे रहते हैं, उनके जप से प्राप्त होने वाला उत्तम फल कैसा होगा? इसको कौन मनुष्य जान सकता है? हे भवानी, जो अपने अंगों में चिता की राख भभूत लपेटे रहते हैं, जिनका विष ही भोजन है, जो दिगंबर अर्थात नग्न रहने वाले हैं, मस्तक पर जटा और कंठ में नागराज वासुकी को हार के रूप में धारण करते हैं तथा जिनके हाथ में कपाल शोभा पाता है, ऐसे भूतनाथ पशुपति भी जो एकमात्र जगदीश की पदवी धारण करते हैं, उसका क्या कारण है? यह महत्व उन्हें कैसे मिला? यह केवल तुम्हारे पाणी ग्रहण की परिपाटी का फल है। तुम्हारे साथ विवाह होने से ही उनका महत्व बढ़ गया। मुख पर चंद्रमा की शोभा धारण करने वाली माँ, मुझे मोक्ष की इच्छा नहीं है।
संसार के वैभव की भी अभिलाषा नहीं है, न विज्ञान की अपेक्षा है, न सुख की आकांक्षा है। अतः तुमसे मेरी यही प्रार्थना है कि मेरा जन्म मृडानी, रुद्राणी, शिव, भवानी इन नामों का जप करते हुए ही बीते। हे मैया श्यामा, नाना प्रकार की पूजन सामग्रियों से कभी विधि पूर्वक तुम्हारी आराधना मुझसे न हो सकी। सदा कठोर भाव का चिंतन करने वाली मेरी वाणी ने कौन सा अपराध नहीं किया? फिर भी तुम स्वयं ही प्रयत्न करके मुझे अना, मुझ अनाथ पर जो किंचित कृपा दृष्टि रखती हो, माँ, यह तुम्हारे ही अनुसार है। तुम्हारे जैसी दयामया माता ही मेरे जैसे कुपुत्र को भी आश्रय दे सकती है। माता दुर्गे, करुणा सिंधु महेश्वरी, मैं विपत्तियों में फंसकर आज जो तुम्हारा स्मरण करता हूँ, पहले कभी नहीं करता था। इसे मेरी शठता न मान लेना, क्योंकि भूख प्यास से पीड़ित बालक माता का ही स्मरण करता है। हे जगदम्बे, मुझ पर जो तुम्हारी पूर्ण कृपा बनी हुई है, इसमें आश्चर्य की कौन सी बात है? पुत्र अपराध पर अपराध क्यों न करता जाता हो, फिर भी माता उसकी अपेक्षा उपेक्षा नहीं करती। महादेवी, मेरे समान कोई पापी नहीं है और तुम्हारे समान कोई दूसरी पापहारिणी नहीं है। ऐसा जानकर जो उचित जान पड़े वह करो। तो ये था माता रानी का अपराध क्षमापन स्तोत्र, अर्थात पूजा के बाद जो माता रानी से क्षमा मांगी जाती है कि हे माँ, मुझसे जो भी अपराध हुए हैं उनके लिए मुझे क्षमा करो। ये वही स्तोत्र है और इसका पाठ रोज़ सुबह शाम पूजा के बाद जरूर करना चाहिए। तो जय श्री माता की, जेरा वाली की, ऊंचा पहाड़ा वाली की जय जयकार हो। जयकारा शेरा वाली माता का, बोल सच्चे दरबार की जय। तो गाइस, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अच्छे अच्छे कमेंट भेजिए ताकि मेरा उत्साह बढ़े। और मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। माता रानी की कृपा ही समझ कर इसे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। जय श्री हरि।